Find the sum of the first 24 terms of the list of number whose nth term is given by this. मतलब n जो उसकी n की टर्म जो दी जा रही है वो इस तरीके से दी जा रही है, a n बराबर थ्री प्लस टू एन, यानी n की टर्म्स हमें निकालनी है। मतलब एक तरीके से पहले नंबर, लिस्ट ऑफ नंबर निकालेंगे, ठीक है, लिस्ट ऑफ नंबर निकालेंगे और उसके बाद 24 टर्म्स का सम निकालेंगे, उसके 24 सम, टर्म्स का सम निकालेंगे, ठीक है। तो for the natural number n, मतलब n के हम क्या मानेंगे, 1 2 3 वैल्यू मान लेंगे। क्या मानेंगे, वैल्यूज मानेंगे। लेट सॉल्यूशन देखो, इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। The list of numbers whose nth term is given by this, ठीक है, तो the list of numbers, the list of numbers given by a n is equal to 3 plus 2n। और मान लो इससे हमें नंबर मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, a की जगह ए वन वन रखता हूँ, three plus two into one, इसका मतलब क्या हो गया बेटा, 5 हो गया। ए टू, ए टू बराबर कितना हो गया, three plus two into two, इसका मतलब क्या, दो दूनी चार और तीन सात। A three is equal to कितना हो गया, three plus two into three, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः और तीन नौ, कितना हो गया नौ। तो नंबर क्या आ गए हमारे पास, नंबर आ गए पाँच कॉमा सात कॉमा नौ एंड सो ऑन। कब तक, ट्वेंटी फोर्थ टर्म तक, चौबीसवें पद तक। कहाँ तक बेटा, चौबीसवें पद तक की वैल्यू निकाल देंगे, ट्वेंटी फोर्थ, ट्वेंटी फोर्थ टर्म तक, टिल द ट्वेंटी फोर्थ टर्म। तो बेसिकली हमें क्या दिया है, एन की वैल्यू दी है। किसकी वैल्यू दी है, एन की वैल्यू दे रखी है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, 5, डी की वैल्यू कितनी हो गई 2, एन की वैल्यू कितनी हो गई हमारी 24 टर्म्स है, नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है 24। तो एस एन यानी S twenty four, sum of, sum of 24 terms is equal to twenty four by two, है ना, A two A, two into A, A की वैल्यू कितनी 5, है ना, ए की वैल्यू 5 plus N minus one, N की वैल्यू कितनी twenty four minus one into D, D की वैल्यू कितनी बेटा 2। चलिए देखो कितना हो गया ये 12, पाँच दूनी दस, प्लस कितना हो गया तेईस, twenty three into two, twelve, ten plus तेईस दूनी छियालीस, छियालीस कितना हो गया ट्वेल्व इंटू फिफ्टी सिक्स। अब बारह, हम्म, अब इसमें गुणा कर दो बेटा, सिंपल है ना, मल्टीप्लाई कर दो, बारह, बारह छः बहत्तर का दो हासिल लगे सात, ठीक है, बारह पंजे साठ और साठ और सात सड़सठ, तो सिक्स सेवेंटी टू कितना आ गया, सिक्स सेवन टू हमारा सम आ गया ट्वेंटी फोर टर्म्स का, सिक्स सेवन टू, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया, ऑप्शन नंबर हमारा बी। तो B will be the right answer.